जो इनका सबसे बड़ा वीर वो सबसे बड़ा दलाल।
है।
हम प्रचार नहीं कर रहे हैं, हम सवाल पूछ रहे हैं।
आप प्रचार कर रहे हैं। आप भी जनरल गोदी मीडिया है उसी तरह आप बात कर रही है।
ये जो हुकूमत करने वाले लोग हैं इनका कोई योगदान नहीं, ये सब अंग्रेजों के दलाल थे।
कोई
बेसिकली जिन लोगों की सरकार है वो इस संविधान को मानते ही नहीं। उनका तो संविधान ही अलग है, उनका तो झंडा ही अलग है।
अगर ये चौहत्तर साल पहले ही होता था तो आज हमको आंदोलन करने की ज़रूरत ही नहीं होती।
कि जो Constitution है उसके अंदर जो जो प्रोविजंस है वो जिस हेतु से बनाए गए थे उस हेतु को टाल दिया जा रहा है।
हम्म। है कि MODI सरकार जो है संविधान से नहीं चल रही है और उसका भंग कर रही है।
MODI सरकार संविधान से बिल्कुल ही चल नहीं रही है। सुप्रीम कोर्ट के चार जज आ गए ना कि यार डेमोक्रेसी खत्म हो रही है।
वो सरकार को देखना है कि वो जासूस कैसे आ गया है।
नमस्कार, मैं ब्यूटी गिरी। अभी हम मौजूद हैं JANTAR MANTAR पर, दिल्ली के JANTAR MANTAR पर, जहां फिर एक प्रदर्शन चल रहा है और ये प्रदर्शन एक कुछ खास अ, मकसद से किया जा रहा है, संविधान के लिए किया जा रहा है, संविधान में संशोधन के लिए किया जा रहा है। संविधान बता दें कि संविधान एक ऐसा चीज़ है जो किसी भी देश को चलाने के लिए जो है नीति है, रूल, नियम, कायदे जो बनाए जाते हैं वो संविधान ही होता है। जब किसी के साथ कोई अ, शोषण होता है या किसी भी तरह से जो प्रताड़ित होता है इंसान, तो संविधान का ही सहारा लेता है। लेकिन आज सवाल संविधान पर ही है, आज संविधान को लेकर ही प्रदर्शन किया जा रहा है, संविधान में संशोधन को लेकर प्रदर्शन किया जा रहा है और यहाँ पर तमाम लोग मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे कि क्या कुछ उनका कहना है, किस बारे में क्या संशोधन चाहते हैं आप संविधान में।
संविधान जो आर्टिकल 32 जो है, जो हमारे जितने भी मौलिक अधिकार है उसको संरक्षण देता है, उसके लिए सुप्रीम कोर्ट है।
हम्म। हम्म। हम्म।
पर आर्टिकल 32/3 में ये कहा गया है कि जितने भी हमारे मौलिक अधिकार का जो संरक्षण है तो उसके लिए हमारे, हमको जो हमारे तालुका स्तर, डिस्ट्रिक्ट स्तर के जो कोर्ट है उसके अंदर ये हम मौलिक अधिकार हनन का केस दायर कर सकते हैं। आज इसके लिए
आप निषेध की जो आर्टिकल 32(3 है उसमें सीधे तौर पर निषेध है जो उच्च न्यायालय है निचले न्यायालय को कंट्रोल करेगा, इसमें क्या संशोधन चाहिए आपको?
हम्म, कंट्रोल करेगा। संशोधन नहीं चाहिए, ये बिल जो पारित संशोधन करके इसको बिल पारित करना चाहिए और सुप्रीम कोर्ट को गाइडलाइंस देना चाहिए कि आप हर कोर्ट में उसका रिट पिटिशन स्वीकृत की जाए।
इसमें क्या गाइडलाइंस चाहिए? मतलब ऑलरेडी तो वो दिया हुआ है, अगर अ,
राइट, आपका सवाल बरोबर, ऑलरेडी दिया हुआ है, चौहत्तर साल हो गए, पर उसके अंदर एक लाइन मेंशन किया हुआ है कि अगर सांसद इसको अगर बिल पारित करेंगे और बिल पारित होने के बाद ये सुप्रीम कोर्ट को ऑर्डर चला जाएगा, इसके ऊपर बात अटी हुई है।
हाँ। क्या? हम्म। हम्म। हम्म।
अगर ये चौहत्तर साल पहले ही होता था तो आज हमको आंदोलन करने की ज़रूरत ही नहीं होती।
तो ये होना चाहिए। आज हमारे साथ जो हमारे सब सीनियर साथी आई है, आज ज़्यादातर आप उनसे बात करेंगे तो बेहतर होगा, आप उनसे बात करेंगे।
जाहिर तौर पर जो आर्टिकल 32 है वो संविधान की आत्मा कहा जाता है, संविधान का रक्षक कहा जाता है और सवाल आज उसी को लेकर है, उसी के संशोधन को लेकर है। क्या कुछ कहेंगे आप?
मैं इतना ही कहना चाहता हूँ कि जो Constitution है उसके अंदर जो जो प्रोविजंस है वो जिस हेतु से बनाए गए थे उस हेतु को टाल दिया जा रहा है।
हम्म।
इसका मतलब ये नहीं कि चौहत्तर साल पहले जो हेतु से किया था वो गलत था, लेकिन जिस हेतु से वो किया था वो हेतु को टाल के जिस तरह से संविधान चला रहे रहा जा रहा है और जिस तरह कोर्ट के अधिकार को कम किया जा रहा है और उनको हम मांग रहे हैं कि उनको ये अधिकार दे दे कि जो समानता के इश्यूज आएंगे उनके सामने तो उनको उसके बारे में देखना चाहिए, उनके ऊपर उन्होंने जजमेंट देना चाहिए, लेकिन वो नहीं दे रहे हैं। वो आधार रहे संविधान का, एक्चुअली भंग कर रहे हैं संविधान का।
कौन भंग कर रहा है?
सरकार, MODI सरकार और MODI सरकार के जो बाकी उनके हाथ के अंदर जो सरकार है रीजनल पार्टीज के, वो।
आप MODI सरकार को साफ तौर पर कह रहे हैं कि MODI सरकार जो है संविधान से नहीं चल रही है और उसका भंग कर रही है।
MODI सरकार संविधान से बिल्कुल ही चल नहीं रही है।
हाँ।
PARLIAMENT भी MODI सरकार अच्छी तरह चलाता नहीं है।
सुप्रीम कोर्ट पर सवाल उठा रहे हैं।
सुप्रीम कोर्ट के ऊपर नहीं, सुप्रीम कोर्ट को मैं कहता हूँ
सुप्रीम कोर्ट के अधिकारों को कंट्रोल कर रही है सरकार, आपने कहा।
करने की कोशिश कर रही है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट हमेशा उनका मानता नहीं है।
हम्म।
इसके लिए सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ भी वो कभी-कभी करते हैं कार्रवाई।
क्या कार्रवाई करते हैं, डिटेल में समझाइए।
इसी के लिए सुप्रीम कोर्ट तो जज में जज, जज लोग आ गए ना सामने डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए, तो मैं नहीं गया था ना। सुप्रीम कोर्ट के चार जज आ गए ना कि यार डेमोक्रेसी खत्म हो रही है, तो सुप्रीम कोर्ट ही कह रहा था।
हम्म।
तो वही मैं कह रहा हूँ कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस भी कहते हैं डेमोक्रेसी खत्म कर रहे हैं। वही
आपने साफ तौर पर यहाँ पर देख पा रहे होंगे कई सारे लिस्ट है, समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार और भी जो अ, मूल अधिकार जो होते हैं भाग तीन में, Constitution में भाग तीन में जो मूल अधिकार में दिए गए हैं, उन्हीं पर सवाल उठाए जा रहे हैं। आप क्या कुछ कहेंगे?
मैं उनमें चेंज चाहूँगा 32 ऑब्लिक थ्री के अंदर, जब तक ये बुनियादी तौर पर तब्दील नहीं होता और इसमें मतलब एक संशोधन नहीं किया जाता, जब तक ये प्रैक्टिकल के लिए नीचे नहीं आएगा, न इसमें सुप्रीम कोर्ट हमें कंसीडर कर पाएगा, न ही निचली अदालतें इसमें कंसीडर कर पाएंगी, और जो लोड सुप्रीम कोर्ट पर है वो कम हो जाएगा और लोग उसमें विश्वास के साथ जीना शुरू करेंगे। अब तक जो अनदेखी की गई है वो मतलब ये कि बहुत ही हैरत की बात है। तमाम ही लोग उसमें आए, लेकिन किसी ने भी उसकी तरफ वो नहीं किया। और उसमें बहुत साफ तरीके से है, जब तक ये पारित नहीं होगा इसको कानून की शक्ल नहीं दी जा सकती, उसके ऊपर कोई एक्शन नहीं ले सकते।
आप कह रहे हैं सरकार जो है वो आ, सुप्रीम कोर्ट के शक्ति को कम कर रही है, संविधान से नहीं चल रही है। जनता को समझाइए एग्जाम्पल के साथ कि कैसे सरकार जो है संविधान के खिलाफ जा रही है।
बेसिकली जिन लोगों की सरकार है वो इस संविधान को मानते ही नहीं। उनका तो संविधान ही अलग है, उनका तो झंडा ही अलग है, सब लोग जानते हैं। आप नहीं जानती तो मुझे बड़ी ताज्जुब की बात है।
नहीं, जनता को समझाइए क्योंकि जनता को हर बार सरकार सही लगती है।
नहीं, जनता सब जानती है, हम जनता की आवाज़ हैं, हम जनता की आवाज़ हैं। जनता नहीं जानती कोई संविधान को, वो विश्वास नहीं रखते, भले ही वो माथा टेक दें, भले ही उसको चूम लें, सर पे उठा लें, लेकिन वो उस पर उनकी आत्मा ये नहीं कहती। और उनके जो गुरु हैं, जो उनको आत्मा है, या जो आरएसएस उनका डायरेक्टर है, जो डायरेक्शन देता है, वो उस संविधान को लागू करते ही नहीं, अप्लाई कभी नहीं मानते। 47 से लेके अब तक उन्होंने उस झंडे को सलामी नहीं दी। वो Constitution को कहाँ मान लेंगे? उस Constitution के लिए हम लोग भारत के विभिन्न भागों से यहाँ आए हैं और यहाँ बारिश में भीग रहे हैं और इस आपदा के दरमियान यहाँ आए हैं। ना हमारे उनके खाने का कोई अरेंजमेंट हो सका है। जो लोग जहाँ स्टे करने थे वहाँ पानी भर गया है। ये लोग जाने कैसे कैसे अपनी हिम्मत पर आए हैं। इन लोगों को सलाम है।
आप कहते हैं कि वो झंडे को सलाम नहीं करते, तो और भी कई सारी ऐसी कम्युनिटी है जो भारत माता की जय और वंदे मातरम भी नहीं बोलती।
ऐसी कोई ऐसी कोई कम्युनिटी नहीं है।
सवाल उठाए आपने।
आप बताइए कौन सी कम्युनिटी है?
है, आप आप नजरअंदाज कर रहे हैं।
नहीं, कोई नहीं। आप बताइए ना, उसमें परेशानी क्या?
कोई नजरअंदाज नहीं कर रहा है।
कोई नहीं है। हर आदमी संविधान को मानता है, झंडे को मानते हैं, संविधान को मानते हैं, पांच बार इस धरती को मानते हैं, हम सलाम करते हैं इस धरती को और इस पर जाके हम सजदा करते हैं।
ये ये डेलिबरेटली प्रोपागेंडा चल रहा है, ये प्रोपागेंडा चल रहा है, हर एक मानता है।
तुम करती हो, वो
ये पूरा प्रचार का, आप प्रचार
जो
लोग करते हैं।
का, आप प्रचार का सवाल पूछ रही है,
आपका इशारा है,
हम प्रचार नहीं कर रहे हैं, हम सवाल पूछ रहे हैं।
आप प्रचार कर रहे हैं। आप भी जनरल गोदी मीडिया है उसी तरह आप बात कर रही है। कोई भी कम्युनिटी ऐसी नहीं है, कोई चंद लोगों के, वो इंडियंस सब कोई भी इंडियंस हो सकते हैं उसके अंदर।
हम तो पूरा विश्वास
आज आज जो लोग सत्ता में बैठे हैं, जिनके ऊपर आप आरोप लगा रही हैं, उनके खून के ऊपर बैठ के आप सत्ता पे हैं।
हाँ।
आपका योगदान कोई नहीं है। ये जो हुकूमत करने वाले लोग हैं, इनका कोई योगदान नहीं। ये सब अंग्रेज़ों के दलाल थे। इन लोगों ने आज़ादी की लड़ाई को नुकसान पहुंचाया और जिसके ऊपर आपका इशारा है वो लोग सामूहिक रूप से कत्ल किए गए थे अंग्रेज़ों द्वारा।
सर, मेरा इशारा किसी के भी तरफ नहीं है, इशारा किसी के भी तरफ नहीं है।
मैं भी कुछ नहीं कह रहा हूँ, मैं भी कुछ नहीं कह रहा हूँ, मैं जवाब आपका दे रहा हूँ।
आप सुनिए, इशारा नहीं है, लेकिन ऐसे खबरें आती हैं, इस वजह से मैंने आपसे पूछा।
खबरें नहीं आती, खबरें खबरें नहीं आती।
हाँ,
ये खबरें उनके लिए, ये उनके लिए इसलिए बनाना ज़रूरी है कि उनके पास कोई काम नहीं है।
तो फिर आप उसका जवाब दीजिए ना, हम सवाल पूछ रहे हैं, आप उसका जवाब दीजिए, लोगों को सच्चाई बताइए।
वो नाकाम सरकार है। जवाब मैं तो दे रहा हूँ, मैं कह तो रहा हूँ कि ये ये अंग्रेज़ों के दलाल, इनका कोई योगदान इस आज़ादी में नहीं। मैं हिस्टोरियन हूँ, मैंने हिस्ट्री की किताब लिखी है।
जी।
मैं इस आधार पे कह रहा हूँ, ऑथेंटिक कह रहा हूँ कि इनका कोई योगदान नहीं है, इसलिए इनको आज़ादी का कोई मोह नहीं है।
अंग्रेजों को गुलामी किसने की, आप वो कर रहे हैं नाम लेके।
पूरी आरएसएस, जो इनका सबसे बड़ा वीर, वो सबसे बड़ा दलाल।
हाँ।
जो इनका सबसे बड़ा वीर वो सबसे बड़ा दलाल, गांधी का हत्यारा। जो गांधी का हत्यारा हो सकता है वो जनतंत्र का हत्यारा है, वो संविधान को नहीं मानता।
माफी मांगना, माफी मांगने वाले।
और आज ये बात कर रहे हैं दूसरी तरीके से। सबसे ज़्यादा दोषी अगर कोई है इस देश में तो वर्तमान सरकार के लोग हैं।
जी, आप कुछ कह रहे थे।
मेरा कहना सिर्फ ये है कि हम आज यहाँ पर आए हैं, हम किसी पॉलिटिकल पार्टी के एजेंडे को लेकर के नहीं आए। हम यहाँ पर आए हैं संविधान की आत्मा को बचाने के लिए, क्योंकि भारतीय संविधान को भी संरक्षण चाहिए और वो भारतीय संविधान को संरक्षण आर्टिकल 32(3 में है।
हम्म।
अगर उस आत्मा को ही समाप्त कर दिया जाएगा, उस आत्मा को शिथिल कर दिया जाएगा, तो संविधान तो अपने आप ही समाप्त होता चला जाएगा। हम यहाँ पर आए हैं आर्टिकल 32 को मजबूती देने के लिए, उसमें कोई अमेंडमेंट करने के लिए नहीं आए। हमें भय और डर ये है पूरे हिंदुस्तान के लोगों को, जो बोल रहे हैं उनको भी, जो नहीं बोल रहे हैं उनको भी, कि जिस तरीके से संविधान को कुचलने का काम किया जा रहा है। रोजगार, व्यक्ति अगर रोजगार माँगता है, उसका फंडामेंटल राइट है कि वो रोजगार मांगे, तो उसको सलाह दी जाती है कि तो हम आईआईटी किया, एमटेक किया, बीटेक किया, इंजीनियरिंग किया, आपने मेडिकल किया, कि तो आप सड़क के किनारे खड़े होकर के पकौड़े बना लो। जब मैं नहीं पढ़ता, अगर मेरे पास पांचवी का सर्टिफिकेट होता तो पकौड़ा तो मैं तब भी बना लेता, लेकिन मेरे बाप ने मेरे ऊपर पैसा खर्च किया, आईआईटी कराई है, एमबीबीएस कराई है, तो मुझे आज देश की सर्वोच्च कुर्सी पर बैठने वाला व्यक्ति ये दर्श देने का काम करेगा कि मैं पकौड़े तल लूं। जब किसान, जब किसान बिजनेस, माफ, माफ, माफ करना, जो बिजनेस मैं चाहता हूं, जिसके लिए मैं पढ़ा हूं, जिसके लिए मेरे बाप ने मेरे ऊपर पैसा खर्च किया है, वो आप मुझे क्यों नहीं देना चाहते हैं?
वो कहते हैं कि बिजनेस कीजिए, नौकरी मांगिए नहीं, देने वाले बनिए।
उनको क्यों आप खत्म करना चाहते हो? उन चीजों को आप समाप्त करना क्यों चाहते हो? संविधान एक ऐसी चीज है, ये लोग इस संविधान को कुचल करके नया संविधान लागू करना चाहते हैं। ये हमें डर सता रहा है। जब किसान का मुद्दा आता है तो किसान भूख हड़ताल पर बैठता है तो किसानों पर लाठीचार्ज होती है। और छोड़िए और सारी चीजों को, तो अमृत महोत्सव काल का बड़ा डंका पीटा गया, हजारों करोड़ रुपया आपने खर्च कर रहे हैं उसके ऊपर। वो क्या है अमृत महोत्सव काल है कि जिसके अंदर बेटी भी सुरक्षित ना हो? अरे आप एक तरफ नारा देते बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ का, दूसरी तरफ बेटी को कुचलने का काम करते हो। बेटी इसी JANTAR MANTAR पर बैठ करके जब न्याय मांगती है तो आपका क्या रवैया होता है उनके साथ? क्योंकि आ-, उसके अंदर आपके उस शीर्ष कुर्सी पर बैठने वाले व्यक्ति इन्वॉल्व होते हैं। तो यही तो हम बचाने के लिए आज यहाँ इकट्ठा हुए हैं तमाम लोग देश भर से। और हम आप साफ साफ कह देना चाहते हैं, आपने एक बात कही कि साहब आप इसको जनता तक ले जाइए। जनता तक ले जाने की ताकत किसके बात है? जनता तक ले जाने की ताकत अगर रखी तो वो प्रचार माध्यम है, और प्रचार माध्यम आज मी-, गोदी मीडिया उस प्रचार को कब्जा किए हुए है। आप जब चैनल हैं, हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आप हमारी बात को जनता तक पहुंचाने का काम करेंगी, लेकिन आप जब टीवी खोलेंगे चर्चा किस बात की होगी? क्या जनता की चर्चा होती है?
आज चर्चा किस बात की होगी? एक कोई लड़की अगर आ जाती है, मुसलमान से हिंदू बन जाती है, तो मुसलमान के ऊपर क्या फर्क पड़ रहा? मुसलमान के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ रहा, मुसलमान कोई नहीं चीख रहा।
वो आईएसआई जासूस है।
हम ये कह रहे वो, वो तो सरकार को देखना है ना, वो सरकार को देखना है कि वो जासूस कैसे आ गया है। अगर यही लड़की किसी उसी समुदाय के लड़के के घर में आ जाती, अब तक बुलडोजर चल जाता। क्यों उसके लड़के के ऊपर बुलडोजर नहीं चला? ये जो असमानता है, इस असमानता को समाप्त कराने के लिए ये लोग कन्याकुमारी से लेकर के और जाकर के आपका हिमाचल प्रदेश तक के लोग आज यहाँ पर इनकी तादाद पर मत जाइए। ये आवाज़ वो आवाज़ है कि जो जनता तक पहुँचाने की कोशिश करेंगे, लेकिन जनता तक पहुँचने का काम के लिए हमें आपकी ज़रूरत है और आप हमारे पास बहुत चंद लोग हैं जो हमारी आवाज़ को पहुँचा सकते हैं। आज वो तमाम लोग उन्हीं की बानी बोल रहे हैं। आज वो तमाम लोग देश के लोगों के बारे में नहीं सोच रहे हैं। किसान जब अपनी फसल का दाम माँगता है तो उसको लाठी मिलती है, नौजवान जब रोजगार माँगता है तो उसको लट लट पचता है, बहन जब अपनी अस्मिता की इज्जत की दुहाई दे करके इंसाफ मांगने का काम करती है तो यही लोग उनको उठा करके प्रताड़ित करके जेलों के अंदर ठूसने का काम करते हैं। पत्रकार जब कोई अच्छी आवाज़ उठाता है, उस पत्रकार को जेल के शिक्षों के अंदर बंद कर दिया जाता है। तो मैं पूछना चाहता हूँ, कौन सुरक्षित है? तो इस संविधान को कुचलने हम नहीं देंगे। हम अपनी सांस के आखिरी दम तक भी संविधान को बचाने के लिए हर उस लड़ाई को लड़ने के लिए तैयार हैं कि जो लड़ाई हमें संविधान को बचाने के लिए लड़नी होगी। ये हम इसके बाद का ऐलान भी करते हैं इस चीज़ का। और अनुच्छेद तीन सौ बत्तीस, अनुच्छेद बत्तीस थ्री उसको ताकत देता है, उसको हम कोई संशोधन के लिए नहीं आए। हम तो ये कहते हैं कि PARLIAMENT उसको मजबूती दे कि जिससे हमारी नीचे की डिस्ट्रिक्ट की जो अदालतें हैं वो भी उन लोगों को सुनने का काम कर सकें। इसलिए हम आज यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं।
तो क्या निचली अदालत जो है वो लोगों की नहीं सुनती है?
नहीं, मैं ये नहीं कहता कि नहीं सुनती, लेकिन अदालतें भी आज कानून को भी जिस तरीके से सत्ता पक्ष के लोग जो अपना सॉलिसिटर जनरल तय करते हैं और वो वहाँ पर डीलिंग करता है बैठ करके, तो अदालतें भी उसके ऊपर मौन साधने का काम कभी-कभी कर लेती हैं।
हाँ।
ऐसा नहीं कि मौन है, लेकिन वो कितनी उनके अंदर ताकत, अपनी ताकत के हिसाब से ही वो चलती है। इसलिए हमारा कहना है कि हम उस संविधान को मिटने नहीं देंगे और उसको ताकत देने के लिए उसको भी प्रोटेक्शन की ज़रूरत है हिंदुस्तान के संविधान को भी।
अच्छा, एक नया आ, मामला सामने आ रहा है यूसीसी। सुप्रीम कोर्ट ने ही बार बार कहा है यूसीसी लगाइए, इस पर क्या कहेंगे?
देखो देखो पहली बात तो ये कि आज का हमारा ये मुद्दा नहीं है, लेकिन हमने मैं मैं दूसरी बात कह रहा हूँ, ये हमारा आज का मुद्दा नहीं है।
नहीं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने ही कहा है ये।
हम लोग यूसीसी के विरोध में इसलिए नहीं है कि वो पर्टिकुलर किसी को डील करता है। हम यूसीसी के विरोध में इसलिए, बिल्कुल खुल करके बात बता रहा हूँ मैं, हम यूसीसी के विरोध में इसलिए हैं कि वो भारत जैसे अनेकता में एकता वाले मुल्क के अंदर वो सही नहीं है।
कौन सा कानून लाना चाहेंगे आप? क्या आप बुद्धिज़्म लाना चाहेंगे? क्या आप सिखिज्म लाना चाहेंगे? क्या ईसाइज्म लेना चाहेंगे? क्या सिखिज्म लाना चाहेंगे? क्या इस्लामी कानून लागू करना चाहेंगे? क्या आप कौन सा करेगा? ये तो स्पष्ट करना पड़ेगा ना। जब आपका प्रोग्राम आएगा, इस पर हम तब अपनी राय खुल करके रखने का काम करेंगे कि हम उसके का विरोध करें या उसका समर्थन करें।
ठीक है, तो जैसे कि आपने साफ तौर पर सुना कि ये जो प्रदर्शन है ये खासकर खासकर जो है बत्तीस तीन को लेकर प्रदर्शन किया जा रहा है, जिसमें कि जो निचली अदालत जो है, ऊपरी अदालत जो है निचली अदालत को कंट्रोल करती है, तो उसको लेकर थोड़ी मजबूती दी जाए, क्योंकि ये जो सत्ताधारी सरकार है वो अपने हिसाब से फैसले बदलवा देती है, रुकवा देती है और कंट्रोल करती है। इसी को लेकर पूरा मामला है। बाकी पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें।